आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ, हिंदी Course B के व्याकरण पाठ्यक्रम से शब्द व पद। और आइए सबसे पहले जानते हैं कि शब्द किसे कहते हैं। वर्णों के स्वतंत्र व सार्थक मेल को शब्द कहते हैं, जैसे क जमा म जमा ल बराबर है कमल। कमल तीन वर्णों का सार्थक मेल है और यह स्वतंत्र भी है, इसलिए यह शब्द है। एक अन्य उदाहरण देखते हैं। म जम क जम ल बराबर है मकल। यह भी तीन वर्णों से मिलकर बना है, स्वतंत्र भी है, लेकिन यह सार्थक नहीं है। सार्थक नहीं है, इसलिए यह शब्द भी नहीं है। फूल, तालाब, सुंदर, खिलना, ये सभी स्वतंत्र व सार्थक हैं, इसलिए ये सभी शब्द हैं। प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो भेद हैं, विकारी शब्द और दूसरा है अविकारी शब्द। आइए पहले जानते हैं विकारी शब्दों के बारे में। जिन शब्दों की रूप रचना लिंग, वचन, कारक के आधार पर परिवर्तित हो जाती है, वह विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे हमें, अच्छा, खाता है, खाती है आदि। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया विकारी शब्द हैं। दूसरा भेद है अविकारी शब्द। जिन शब्दों की रूप रचना लिंग, वचन, कारक के आधार पर परिवर्तित नहीं होती, वे अविकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे यहाँ, किंतु, नित्य, और, हे, अरे आदि। इनमें क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक आदि हैं। आइए अब जानते हैं कि पद किसे कहते हैं। जब कोई शब्द व्याकरणिक नियमों में बंधकर वाक्य में प्रयुक्त होता है, तब वह पद कहलाता है। दूसरे शब्दों में, जब कोई शब्द स्वतंत्र न रहकर व्याकरण के नियमों में बंध जाता है, तब वह शब्द पद बन जाता है। इस प्रकार वाक्य में प्रयुक्त शब्द ही पद हैं। जैसे क जम म जम ल बराबर है कमल, शब्द है, लेकिन तालाब में खिला कमल का फूल सुंदर होता है, इस वाक्य में कमल शब्द न रहकर पद बन गया है। यहाँ कमल शब्द व्याकरणिक नियमों में बंधकर वाक्य में प्रयुक्त होने के कारण पद बन गया है। आइए अब देखते हैं कि शब्द और पद में क्या अंतर है।
शब्द वर्णों की स्वतंत्र व सार्थक इकाई हैं, जबकि व्याकरणिक नियमों में बंधकर वाक्य में प्रयुक्त होने पर शब्द ही पद कहलाते हैं। शब्द का परिचय मात्र अर्थ होता है, जबकि पद का व्याकरणिक परिचय होता है। शब्द लिंग, वचन, कारक, क्रिया से स्वतंत्र होता है, जबकि पद लिंग, वचन, कारक, क्रिया से बंधा होता है।
आइए अब शब्द व पद से संबंधित कुछ MCQ देखते हैं।
पहला प्रश्न है, वाक्य में प्रयुक्त सार्थक शब्द कहलाते हैं क पद, ख सर्वनाम, ग क्रिया, घ संज्ञा। और इसका सही उत्तर है क पद। दूसरा प्रश्न है, उसने तेज दौड़ती हुई बच्ची को पकड़ लिया। रेखांकित पद है क सर्वनाम पद, ख क्रिया पद, ग क्रिया विशेषण पद, घ विशेषण पद। और इसका सही उत्तर है ग क्रिया विशेषण पद। प्रश्न तीन, वर्णों के सार्थक मेल से बनता है क शब्द, ख पद, ग वचन, घ लिंग। और इसका सही उत्तर है क शब्द। प्रश्न चार, शब्द कब पद बन जाता है? क जब स्वतंत्र होता है, ख जब वाक्य में प्रयोग होता है, ग जब संज्ञा से मिलता है, घ सर्वनाम से जुड़ता है। और इसका सही उत्तर है ख जब वाक्य में प्रयोग होता है। प्रश्न पाँच, शब्द की विशेषता है क इकाई में बंधना, ख स्वतंत्र व सार्थक होता है, ग छोटी इकाई होना, घ कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ख स्वतंत्र व सार्थक होता है। प्रश्न छः, चाकू से क्या है? क शब्द पद, ख शब्द, ग पद, घ इनमें से कुछ नहीं। और इसका सही उत्तर है ग पद। प्रश्न सात, जो शब्द प्रयोग के अनुसार परिवर्तित नहीं होते वे होते हैं क विकारी शब्द, ख अविकारी शब्द, ग सर्वनाम, घ विशेषण। और इसका सही उत्तर है ख अविकारी शब्द। प्रश्न आठ, जो शब्द प्रयोग के अनुसार परिवर्तित होते हैं वे होते हैं क विकारी शब्द, ख अविकारी शब्द, ग सर्वनाम, घ विशेषण। और इसका सही उत्तर है क विकारी शब्द। प्रश्न नौ, वाक्य बनता है क पदों से मिलकर, ख वर्णों से मिलकर, ग शब्दों से मिलकर, घ इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ग शब्दों से मिलकर। अंतिम और दसवां प्रश्न है, शब्द होते हैं क सार्थक, ख स्वतंत्र व निरर्थक, ग स्वतंत्र व सार्थक, घ उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ग स्वतंत्र व सार्थक।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।